आज की इस वीडियो में हम आपको electron Bindu sanrachna निकालने के बारे में बताएंगे, ठीक है। ये carbon dioxide है, सी ओ टू carbon dioxide है और इसका परमाणु संख्या छः होता है। आपको electron Bindu sanrachna निकालने से पहले इसकी परमाणु संख्या पता रहना चाहिए और परमाणु संख्या पता है तो आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाल सकते हैं। अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं पता है तो आप ये electron Bindu sanrachna नहीं निकाल सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम सब कुछ बता देंगे, ठीक है। तो ये कार्बन है, ठीक है, सी मतलब कार्बन, कार्बन की परमाणु संख्या छः होता है। अब हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे निकालते हैं, देखिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे निकालते हैं। पहला कक्षा में हमको दो इलेक्ट्रॉन रखना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे निकालते हैं। तो पहला कक्षा में हम दो इलेक्ट्रॉन रखेंगे, दूसरा कक्षा में हमको आठ इलेक्ट्रॉन रखना पड़ता है। लेकिन देखिए परमाणु संख्या कितना है, छः है, दो तो हम रख दिए, ठीक। उसके बाद इसमें बचा क्या, चार बचा, आठ तो हम रख नहीं सकते हैं। तो यही चार जो है लास्ट में इलेक्ट्रॉन, ये अपना अष्टक पूरा करने के लिए यह ऑक्सीजन से साझेदारी करेगा, ठीक है। तो देखिए इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो निकालते हैं तो पहला कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन रखते हैं, दूसरा कक्षा में आठ, तीसरा कक्षा में अठारह और ऐसे करके बत्तीस, ऐसे करके बढ़ता जाता है। कब, जब यहाँ परमाणु संख्या ज़्यादा रहता है तब हम आठ, अठारह, बत्तीस ऐसे करते करते चलेंगे। लेकिन मेरा यहाँ पे परमाणु संख्या छः है, इसीलिए हम आगे नहीं बढ़ सकते हैं। पहला कक्षा में दो रखे, अब इसमें आठ नहीं रख सकते हैं क्योंकि हमको चार ही बचा है, तो यहाँ पे लास्ट में चार रख देंगे, ठीक है। आप ये समझ गए होंगे। उसी प्रकार ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन की यहाँ हम लिख लेते हैं, ऑक्सीजन की परमाणु संख्या कितना होता है, परमाणु संख्या होता है आठ। ऑक्सीजन की परमाणु संख्या आठ होता है और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास देखिए कितना होगा। पहला कक्षा में हम दो इलेक्ट्रॉन रखेंगे, ठीक है। उसके बाद दूसरा कक्षा में हमको आठ इलेक्ट्रॉन रखना पड़ता है, ठीक, लेकिन बचा कितना है, छः, तो हम ऐसे छः लिख के छोड़ देंगे, आगे हमको कोई काम नहीं करना है। इतना निकाल लिए, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए सी ओ टू है, सी ओ टू को अगर सिंपल फॉर्म में बोलते संरचना सूत्र लिखने के लिए तो क्या करते, सी लिखते, इधर ऑक्सीजन देते, इधर ऑक्सीजन देते, ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड होता है, ठीक है, और कार्बन में चार ठो बॉन्ड होता है, ठीक है। तो इसी प्रकार हमको ये electron Bindu sanrachna में भी करना है। हम यहाँ पे लिख लेते हैं, पहले कार्बन लिख लेते हैं और इधर ऑक्सीजन लिख लेते हैं, इधर भी ऑक्सीजन लिख लेते हैं। दो ठो ऑक्सीजन है इसीलिए हम दोनों साइड लिख लिया। अब देखिए आप यहाँ पे एक चीज़ देखते होंगे, यहाँ पे कार्बन की परमाणु संख्या छः था, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ऐसे निकाले। लास्ट कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन है, चार है, तो कार्बन पे हमको चार इलेक्ट्रॉन रखना है। तो चलिए इसके लिए हम डॉट दे देते हैं, यहाँ पे डॉट दे देते हैं, इधर भी दे देते हैं, ठीक, चार ठो हो गया। अब देखिए ऑक्सीजन का कहाँ निकाले हैं, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाले हैं। इसके लास्ट कक्षा में कितना इलेक्ट्रॉन है, छः इलेक्ट्रॉन है। तो हम क्या करेंगे, इसके लिए हम यहाँ डॉट दिए हैं, यहाँ क्रॉस कर लेते हैं ताकि आपको पता चले। तो यहाँ पे हम दे देते हैं छः टू छः हो गया, और इस ऑक्सीजन पे भी हमको देना है, ठीक। अब देखिए ये आपस में साझेदारी करके ये अपना अष्टक पूरेगा करेगा और ये भी ये भी। तो देखिए इसके पास चार पहले से है, दो इधर से साझा करेगा, दो इधर से साझा करेगा, ठीक है। तो देखिए हम साझा कर लेते हैं, कर लिया। अब इसको आठ पूरा हो गया, अपना अष्टक पूरा कर लिया, दो चार छः आठ। उसी प्रकार ये ऑक्सीजन भी करेगा, दो चार छः है, दो इसे दिया तो दो इसे लेगा, ठीक ठीक। उसके बाद ये ऑक्सीजन भी ऐसे ही करेगा। इस प्रकार आप ये जो है सी ओ टू carbon dioxide, इसका electron Bindu sanrachna निकाल सकते हैं। आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लें।